हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो मैं चैनल तुड़ें आपके स्किन को ग्लोइंग और स्मूथिंग बनाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका प्रोस्स सबसे पहले आपको चाहिए एक एक एम्टी कंटेनर इस तरह के से एक एम्टी कंटेनर आपके पास जो भी है वो ले ले इसमें हम एड्ट करेंगे अलुएरा जेल यहां पर मैं लगभख त्री टीस्पून अलुएरा जेल ले रही हूं इसमें हम एड्ट करेंगे 1 तीस्पून वैसलीन पेट्रोलियम जेली अब हम इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे फैंस यह है वैसलीन की प्यूर वाइट स्किन जेली यह सिरम आपके स्किन को ग्रीजी नहीं बनाता है यह आपके स्किन को ग्लोइंग और स्मूथनिंग करता है और इससे लगाने से आपके स्किन पे कोई साइड अफेक नहीं है यह सिरम फर आल स्किन टोन के लिए है अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लंस ना रहे फ्रेंस अब मैं इसमें आड़ करूंगी हाफ टीस्पून औफ प्यूर आल्मंड ओल फ्रेंस यह है जाबार बादाम तिल प्यूर आल्मंड ओल जिसे कहते हैं वो मैंने इसमें आड़ किया है अब मैं इसमें दालूंगी जिस्ट त्री टू फोर ड्राप्स ओफ कोकनोट आल्मंड फ्रेंस जादा नहीं बस तीन से चार ड्राप काफी है कोकनोट आल्मंड के अब इसमें हम लास्ट इंडिडेन डालेंगे जो की हमारा रोज बॉटर है इसमें आड़ कर लेजिए वह इस अच्छी तरीके से मिक्स कर लेए प्रेंस यह सीरम आपके स्कीन को ओईली ग्रीजी नहीं बनाता है आपके स्कीन को स्मूथ अफेक्ट और ग्लोइंग बनाता है और आपके स्कीन में एक शैन भी आ जाएंगी इससे उसके ने पर अगर आपको लगता है कि अगर आप थोड़ा सा और अलूए जल इसमें आट करना चाहते तो आप आट कर सकते हैं इसमें मैंने सारे ऐसे इंग्रीडन्स दाले हैं जो की इजिली एवुलेबल है और आपके स्कीन को पाइदे मंद बनाने में मदद करते हैं तो फ्रेंट्स हमारा डी आईवाई स्कीन सिरम बनके रेडी है देख सकते हैं सारे इंग्रीडन्स हम लें जो भी इस्तेमाल किये वो है नैच्रेल इंग्रीडन्स है जो आपके स्कीन को बिना कोई साइड अफेक के ग्लो और स्मूथनिंग देंगे अगर आपको मेरा ये वीजियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा प्रेंट्स इसका टेक्स्चर इस तरीकी से होता है मैं अपने हाथ पर लगा कि आपको बताऊंगी देख सकते हैं आप किस तरीकी से शाइन और ग्लोइंग नस आ गई है वह स्मूथ एफेक्ट भी हो चुका है अगर आपको मेरी ये वीजियो पसंद आये तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और थैंक यू फर वाचिं दी वीडियो